अगर आपको अपने मिनी मिलती है के अंदर इस तरीके से लिखाता है for your account security login in your facebook as embedded browser is disabled you may have able to continue updating the app you are logging from there and trying again ठीक है तो login disabled हो जाता है आपका login नहीं वो पा रही है तो इस problem को आपके से fix करोगे तो वीडियो को आप याप है पूरा दरोर देखे तो इसके लिए मैं आपको solution simple से बताऊँगा जिससे वीडियो आपके लंबी बिना हो और आपकी problem हट जाए दो चीज़े आपको यापकर करनी है सबसे पहले तो आपको करना है आपका facebook application के अंदर login होना चाहिए सबसे पहले होनी चाहिए ठीक है और बाकिया पर login है और फिर भी अगर आपको यह दीक्कत आ रही है यह वाली problem है यहापको minimal के अंदर शो हो रही है तो उस case में आपको क्या करना है आपके facebook के अकाउंट को जो है logout करके logout करके फिर से वापी से login करना है ठीक है आपको फेस्बूक के अंदर अकाउंट है तो आपको इसे logout करना है एक बार और फिर से login करना है और उसके बाद आपको यहाप लॉग इन करना है और अगर यह तरीक आपका काम नहीं करता है यहाँ पर अगर आपको problem आ रही है तो दूसरा कम आपको यह करना है दूसरे situation मे अगर यह काम ना करें तो आपके facebook application को आपको यहाँ से uninstall कर देना है ठीक है आपके phone से आपको अपने facebook को हटा देना है डिलीट कर देना है आपको facebook को और फिर से अपने अपने mini multi application में जाना है वहाँ पर आपको login करना है facebook के through password और id जो भी आपका उडालना है और देन आपक application के अंदर login नहीं होगा mini multi के अंदर login नहीं होगा कम से कम आपका जो facebook id है वो तीन से चार या फिर एक हफते का पुराना होना चाहिए तभी आपका यह login successful हो पाएगा ठीक है उसके अलावा आप यहाँ पे mini multi application को एक बार update करवा लिजे यहाँ से play store में आकर एक बार इसे update कर लावाग दीक